MBBS in Nepal 2023 All Details Nepal options किसके लिए ठीक है और किसके लिए नहीं आज हम डिस्कस करेंगे नेपाल में मब्स के option पर कि नेपाल किसे जाना चाहिए और नहीं जाना चाहिए या नेपाल as an MBBS option क्यों है तो देखिए historically तो इंडिया के बाद नेपाल लोग जाते ही है शुरू से and it is as good as India तो आप मानके चलिए कि जब हम MBBS abroad करने बाहर जाते थे और MBBS abroad तब ही जाते है जब हमें इंडिया में seat नहीं मिलती कि हमारे जितने मार्क से उस पर बहुत महेंगी seat मिल रही है है ना फिर खासकर abroad का हम जानते ही है काफी रूज धिरे धिरे चेंज हुए 2017 में सबसे पहले नीट क्वालिफाई का रूल आया इंडिया की तरफ से उसके बाद 2018 नमंबर 2021 को बहुत बड़ा रूल आया कि जिसमें बड़े सारे नॉम साग्यों सबसे बड़ा नॉम यह कि आपको इνटरशिप वहां भी करनी है और यहां भी करनी है इंडिया में जिससे के आपका टैन्यों बढ़ गया पढ़感 तो नहुन पाल जोन कि पूरा ही इंडिया को कॉप्धे कौपी करता है तो सभाटory करते हो तो एक साल की इंटरशिप साथे पांस साल आपको वहां लगेंगे फिर एक साल इंडिया में इंटर्शिप करने हो पड़ेगी तो आपके एक साल बढ़ जाती है फिर भी इसका टैनियोर शॉल्टेस्ट है अमंग और अब्रॉट कंट्रिस लाइक रश्या कजागिस्तान खिर्गिस्तान उस्बेकिस्ता जोर्जिया चाइना मैं जान मुझे उक्रेन का नाम ले रहा और फिलिपीस का नहीं ले रहा है जो कि मेरी बहुत हुआ करती थी बट इस नए रूल आने के पाथ बाद और फिलिपीस में का टैनोर बहुत ज्यादा बढ़ गया है फिलिपीस में से साड़े-चार साल और एक है तो यह सब नेपाल को अड्वांटेजिस हैं तो अगर ऐसी बात है तो शैद हमें यह वीडियो भी क्यों बनाना पड़ रहा है या नेपाल के लिए तो लाइने लगनी चाहिए लोग मैं बड़ा प्रटेकली बोलू तो किसी भी कंसल्टेंट को या नेपाल कंट्री को मा सब्सक्राइब करते हैं नेपाल की जो फीस है वह बाकी से जादा और इंडिया के बराबर होती है तो नेपाल का टॉप कॉलेजिस है उसमें तो सेमेंटीफ़ फॉजन डॉलर फीस है तो खौश्टे मिला कि आपको 71 बहतर पढ़ जाता है विच इस गुड़ इस दो इंडिया के कॉलेजिस है तो लोग को लगता है कि हम इंडिया में ही पढ़ ले एक साल तो बचा ले तो उस वजह से नेपाल थोड़ा सा जिसे बोलते ह सब्सक्राइब के लिए अब समझ रहे हैं और अब यह है कि दोनेशन हमें देनी पड़ रही है और सिरफ पे काम हो रहा है तो जो जो धाय तिन सारे पहले डोनेशन देनी पड़ती थी अब बीना डोनेशन कि आपको निपालियों मिल रहा है यह बड़ा फरक आ गया और जै सब्सक्राइब हो गया और समझदार अब दिखाएंगे तो आप बहुत असानी सब्सक्राइब को सकते हैं इंडिया आपको काठमांडू के लिए मिलेंगी बद फिर काठमांडू से छोटी चलती है जो नेपाल की हर मेजर सिटी में जाती है तो आपको कॉलिज कहीं पर भी हो आप मोटा मोटी बाइयर वहां पहुंच सकते हो ऑफिशल लास्ट में आपको आदे से घंटा बसे टैक्सी में बैठना पड़ेगा टोटल मिला कि नेपाल में एक्जेटली ट्वंटी टू मेडिकल कॉलिजी से एक्जेट ट्वंटी टू जिसमें छे हैं जो कि नेपाल क के ऑफिशल सरकारी कॉलिज हो गए आपने नाम सुना होगा बीपी कोई राला आई यो एम पातन नेपाली आर्मी इंसिटूट और इन सब में किसी में सौ सीटें हैं किसी में बीसीटें भी हैं और जैसे कि जो एक नेशनल अकैडमी मेडिकल साइंस है बहुत शांदर कॉलि नेपाल गवर्नमंट निक तरह से अमर्पी दे रख है 75,000 डॉलर की फीज का टू टेक फॉप एनी फॉरन स्टुडेंट और एनी फॉरन में इंडन भी आते हैं बागी देश भी आते हैं जो कि आज की डेट में 62-63 लाख बन जाता है बन नेपाल में हमेशा धानक्षी जो पहले तीन साल में सारे फीज ले लिजाती है और वन फट वन फर मोटा मोटी चलती है तो यह चेप मेडिकल कॉलिज में तो इडमिशन तक्रिबन बहुत मुश्किल है विए नेपाल की अपने बाच्चे हैं वह फाइट मारते हैं फिर भी हर निपाल में चार-पांस सीटें allocated हैं वर उसके लिए आपको नेपाल केंटरस लेना पड़ता है जो जिसे हम MBC exam कहते हैं जो October November में होता है इंडिया के admissions होने के तक्रीबन बाद तो नेपाल इंडिया से ना कि अभी एक भीना पहले ही नेपाल के 2022 बैच क्लास से स्टार्ट हुई है लेकिन वो दिरे दिरे कैच अप कर रहे हैं इंडिया में हो था कि स्टार्ट लेट हुआ है लेकिन वो पढ़ाएंगे ऐसे कि आपके चार साल वही तभी खतम हो जाएंगे जब इंडिया टाइम में ख प्रिफटार्ट प्रिफर्ट दो नेपाल के बच्चों से बात करी सो नेपाल में थोड़ा यह चलता है कि नेपाल की लोकल लोग है सब्सक्राइब करने हैं तो अगर हमको जैसे मैंनों से पूछा मुझे बच्चे मिलें कि जब आप चॉइस फिलिंग करते हो अपने इंडिया की तरह है तो आप कैसे करते हो जो आपका एक्जैम आप MBC का ले लेते हो तो सबने का कि सथ देखिए नमस में तो है नहीं सकारी सीट तो हमारी पहली पांच आप्शन ब्लीकुल वही रहती है आयो एम बीपी कोईराला हम इनको पहले भरेंगे उसके बाद हम अपना पातन भरेंगे नेपाली आर्मी भरेंगे और करनाली अकेडमी करनाली भर देंगे नेपाली बच्चों के लिए फीस होती है इंदी फ्राइवेट कॉलेज जो अगले 16 पर बात कर रहा हूं यह फिक्स रहती है 45,000 नेपाली 45 लैक नेपाली रूपीज हो इंटेर कोर्स तो वो 30 लाख रूपे इंडिन करन्सी में जैसा मैंने का कि फॉरन के लिए उनने हमारे सब्सक्राइब के लिए 62,000,000 है तो हमसे आधी फीस पड़ती है नेपाल का बच्चा जब अपने कॉलिज में पड़ता है और हम इतना से डबल दे रहे हैं इसलिए उनकी कॉलिज चाहते हैं कि हम जाए हम नहीं जाएंगे तो नेपाल के बच्चों बच्चों मीशन दे दे लिए अचे तो चाहिए रिए मेणिए टूप उबर्म झॉ और चाहिंव औरे है काट्वांडू को और यों मेडिकल साइंस नपाल मेडिकल मेडिकल कॉल्ग इए बिat नब् main ch organic नेपाल गंज मेडिकल क्ने लुक्त क्रिक्च लिए है सब्सक्राइब नोबल मेडिकल कॉलेज बीडिट नगर देवदा को देवदा में पड़ता है इस और काठमांडू उनुवर्स्टी विरस तरभून के अंदर आ जाते हैं की सबसे यहां पर मैडिकल साइन्स के साथ में पोखरा जहां पर मनिपाल भी है वहाँ पर गंद की मेडिकल कॉलेज इसे पास पड़ेगा सनौली बोटर से उसमें यूनिवर्सल मेडिकल कॉलेज और जानकी मेडिकल कॉलेज है जनवपूर में तो यह जो छे कॉलेज हैं यह त्रिभू निश्टी से अगर पूरे नेपाल में बाहर के बच्चों के लिए तो इस हाड़ी 450 सीटे पूरे नेपाल में 450 फॉर आल दी फॉर इस्टूजेंट्स तो अब रफली मान के चलिए कि शिरलंगा के काफी लोग जाते हैं महां पढ़ने कुछ पाकिस्तान से भी आ जाते हैं तो इंडिन के ल कॉलिज या किसी और कंट्री का एक हमारे हां सौसो बच्चे ले जाता है यहां 300 बच्चे पूरे नेपाल में जाते हैं एक साल में और शाहद आपको इससे यह पता चलेगा कि नेपाल देखिए जब खुलके हम बात करते हैं जो में जो शाहिए उसे पॉस्टिव ले सकते ह तो एक क्लास रूम में सौ में से 66 बच्चे नेपाल के होते हैं और 33 बच्चे सारे मिला के फॉरन कंट्री के होते हैं इसमें शाहद 25 इंडिया के होंगे कोई शक्की बात नहीं है और ऐसा ही हर कॉलिज होता है तो हर कॉलिज में नेपाल का बच्चा है और वो फीज भी दे इसलिए नेपाल के किसी भी कॉलिज में इन्फरा की प्रॉब्लम नहीं है या खाने पीने की या हॉस्टल की नेपाल के बच्चे भी तो पढ़ रहे हैं ना तो आप कॉलिटी ओव नेपाल के प्राइवट मेडिकल कॉलिज जो 16-16 इनको आप यह मांगे चलिए कि जो इंड होते हैं सिर्फ इंडियन्स होते हैं बेसिल्फ कॉलेज वह बनाया जाता है वह खुल के बोलतों हमारे लोग जाके चलाते हैं बट नेपाल में 66% हर जगा नेपाली स्टूड़न्ट है हर कॉलिज में तो खाना पीना यह सब तो एंशोर कराई जाएगा अच्छा क्योंकि न सब्सक्राइब करें लेकिन जो भी खाना पीन बिल्कुल इंडिया ने को सोचने यह बात ही नहीं है वीजा फरी एंट्री पेडिन्स कभी भी जाके मिल सकते हैं लेकिन जैसे कि मैंना को कहा कि नेपाल के बच्चों के लिए फीज कम है तो आपको कई बार ऐसे ना वीडियो या फोन आएंगे कि फलाना कॉलिज में आपको 60 लाग से भी कम फीज दी जा रही है कहीं 55 में आपको पैकेज उफर किया जा रहा है कहीं 50 में और मैं रिपीट क सब्सक्राइब करें तो मार्केट में दो तरहां के बच्चे होते हैं या तो जिने बहुत सब्सक्राइब से नेपाल के मार्केट पिसले एक साथ से थोड़ी डौन हो गई है और इसलिए नेपाल के कुछ प्रइवट कॉलेजिस आपको पांच इसे साथ लाग रूपे आपके उस साथ लाग का पड़े तो फिर सवाल यह उठता है कि साथ लाग हम नेपाल में दे रहे हैं उसमें तो दो बच्चे हमारे पढ़ लेंगे और जिबेकिस्तान ने में कहता हूं कि नेपाल तो मिनी इंडिया है वो कंट्री वो है तो आपको बजट कम है तो वहां भ सब्सक्राइब करने हैं तो हमेशा मैं समझाता हूं कि मार्कीट होती है जिसको हर कंट्री केटर करती है तो आपका 25 लाग है जी और डॉक्टर बनना ही बनने तो फिर है ना हमारे पास उजबेकिस्तान किर्गिस्तान कजागिस्तान रश्या लेकिन अप खर्च कर सत्यों पैसे आप चाहते हो बच्चा कमफर्टीवली रहे आप चाहते हो कि आप जम बरजी बच्चे से मिलना चाहता चले जाओ बच्चा जमर्जी मिलने आपसे आजये कोई साल में एक विजडर की बंदिश ना हो आप हर महीने चले जाओ हर दो दो में चले जाओ अफोर्ड कर सकते हैं साट पैसर लाग कर सकते हैं इंडिया में फस्ट चॉइस थी हमारी नंबर कुछ ज्यादा कम आ गए हैं लेकिन हम सवा क्रोड नहीं खच करना चाहते और सब्सक्राइब उतना शांदर कॉलिज नहीं मिलेगा तो जी जो वन फॉर्टी से नंबर के बच्चे हो गए उनके लिए नेपाल बिकम सब्सक्राइब ऑप्शन है डेफिनेटल अगर आप 300 नंबर वाले हो तो भी देखिए जो मनिपाल पोख रहा है वह तो बहुत ही शांदर कॉलिज है यह कॉलिज मेडिकल साइंस भरतपूर का मैंने नाम लिया था तो हमेशे काउंसलर में कहता हो ना कि सब के लिए सोलूशन नहीं है तो क्या नेपाल सब के लिए अच्छ है नहीं आपके पैसे नहीं है तो जोर मत मारो आपके 400 नंबर आपको इंडिया में क्या सीड मिलेगी तो नेपाल में साड़ बासा तो फिर भी खर्च होने है ना चाहिए आप हमारा नंबर जानते ही है नाइस नाइस इसफोर ट्री शिश टू-320 मैं हमेशा आपसे कहता हूं देगे मेरा समय ही मेरी कॉस्ट है नहीं हो लोग को चलाता नहीं हूं लोग को शायद को बुरा लगता है लेकिन मिनिममम 2500 चार्ज करते हैं बारा से पंदरा ब सब्सक्राइब कैसे खर्च करेगा तो फिल्टर ही हो जाता है कि चाहां बच्चे में एक्चुलिट दम है प्रइवर्ट में पढ़ाने का अगर डाइज और फिलाल देने गलो भी नहीं है टू एन एक्सपल्ट ओके सो बेस्ट विशिस बेस्ट अफ लग बाबाइब झाहााईब झाहाईब प्कु झाहााईब झाहाईब